Hello everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started history series of modern Europe. जैसा कि आपको पता है कि हम लोग आधुनिक यूरोप के इतिहास का हिस्ट्री सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हम लोग Patna University के syllabus को कवर कर रहे हैं, जो कि स्पेशली BA PART-2 के लिए। ये हमारा पांचवा lecture है। इससे पहले हम लोगों ने French Revolution of 1789, 1789 का फ्रांसीसी क्रांति में चार lecture कराया। अगर आपने lecture को नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहाँ से आप पिछले चारों lecture को देख सकते हैं। इस पांचवें lecture में हम लोग डिस्कस करेंगे other causes and why the revolution took place in France. तो फ्रांस में जो क्रांति हुआ उसका हम लोग सोशल कॉजेज देख चुके हैं, पॉलिटिकल देख चुके हैं, इकोनॉमिक देख चुके हैं। अब इन तीनों कॉजेज के अलावा जो चौथा कारण था या अन्य सभी कारण थे वो देखेंगे हम लोग, ठीक। और उसके बाद फ्रांस में ही क्रांति क्यों हुई, क्रांति यूरोप में और भी कहीं किसी और देश में भी हो सकता था, तो फ्रांस में क्यों हुआ उसको भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अन्य कारण यह है कि फ्रांसीसी क्रांति के पीछे कुछ अन्य कारण भी रहे, जैसे कि आप देखिए कि 1776 के अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में फ्रांस ने इंग्लैंड के विरुद्ध सैन्य सहायता उपलब्ध करवाई थी। तो 1776 में जो अमेरिकन Revolution हो रहा था तो उसमें फ्रांस जो है अमेरिका का हेल्प किया, किसके विरुद्ध, इंग्लैंड के विरुद्ध। किसके थ्रू, तो एयरफोर्स के थ्रू मेनली हेल्प किया था, उसका जो वायु सेना था उसके थ्रू। तो फ्रांस द्वारा इस युद्ध में भाग लेने से क्या हुआ, आ, उसके जो राजकोष पर भारी बोझ पड़ा, उसका इकोनॉमिक स्थिति, खुद का इकोनॉमिक स्थिति खराब हो गया। बेफिजूल का अपना दुश्मनी या अपना एक तरह से भड़ास निकालने के लिए जो है फ्रांस इंग्लैंड के विरुद्ध अमेरिका का सहायता करने लगा, और उससे क्या हुआ, इसी का इकोनॉमी खराब हुआ, इसको कुछ फ़ायदा मिला नहीं वहाँ से, और तो और भी ज़्यादा सोशल, सोशली इम्पैक्ट हुआ। वो आप आगे देखिए, हुआ क्या कि अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम में फ्रांस से सैनिक गए भाग लेने। अब जो सैनिक वहाँ गए तो जब वो वापस आए, क्रांति वहाँ पे संपन्न हुआ, उसको स्वतंत्रता मिल गया, तो जो वापस आए तो वे लोगों को भी क्रांति के लिए प्रेरित करने लगे। अब अमेरिका में देखें कि जैसे जैसे हुआ उसके बाद अमेरिका स्वतंत्र हो गया। अब यहाँ आए तो फ्रांसीसी लोगों को भी वो लोग क्या करने लगे, एक तरह से मोटिवेट करने लगे कि आप लोग भी ऐसे करो, आप लोग भी स्वतंत्र हो जाओगे। तो एक तरह से ये फ्रांस के लिए क्या हुआ, बुरा साबित हुआ। यह भी सत्य है कि इनमें से कई सैनिकों ने फ्रांस की क्रांति को क्षेत्रीय स्तर पर नेतृत्व भी प्रदान किया। अब ये तो सिर्फ मोटिवेशन तो छोड़िए, कुछ जो है आगे लीडर भी बन गए लोकल लेवल पे। 1779 से 82 के दौरान आयरलैंड के नागरिकों ने निरंकुश शासन के विरुद्ध में आंदोलन किया। तो अब आयरलैंड में होता है आंदोलन, एक तो अमेरिका का देख लिए लिंक, उसके बाद आयरलैंड से देखते हैं। आयरलैंड में भी वहाँ पे डेस्पोटिक रूलर था, निरंकुश शासक था, तो उसके विरुद्ध में आंदोलन हुआ। इससे क्या हुआ, इसके कारण उदार शासन की ओर सुधार हुआ। वहाँ पे क्या हुआ, जो लिबरल जो शासन है, लिबरल शासन की तरफ कुछ सुधार हुआ, और इसका फ्रांस पर भी प्रभाव पड़ा, और वहाँ इंग्लैंड के समान संवैधानिक राजतंत्र क्या हुआ, लागू करने की मांग को बल मिला। ओके, अब क्रांति फ्रांस में ही क्यों हुआ, यह प्रश्न उठना क्या है, स्वाभाविक है कि जब समस्त यूरोप की व्यवस्था सामान्य रूप से चरमरा रही थी तो क्रांति फ्रांस में ही क्यों हुआ? तो वस्तुतः यूरोपियन राष्ट्रों में केवल फ्रांस में ही क्रांति की स्थितियां मौजूद थी और इसे निम्न बिंदुओं के अंतर्गत समझा जा सकता है। तो कुछ पॉइंट्स में हम लोग क्लियर करेंगे कि सिर्फ फ्रांस में ही क्यों हुआ और दूसरे देश में क्यों नहीं हुआ क्रांति। तो जो फ्रांस के किसान थे वो यूरोप के अन्य देशों के किसानों की तुलना में अधिक जागरूक थे। अब सबसे बड़ा कारण तो ये है कि जब किसान ही अधिक जागरूक थे और किसान का जो पॉपुलेशन था वो 80 से 85% के अप्रॉक्स में था वहाँ के टोटल पॉपुलेशन में, तो एक बड़ा पॉपुलेशन क्या था, जागरूक था फ्रांस में। और वे क्या करने लगे कि किसानों की तुलना में अधिक स्वतंत्र और समृद्धशाली भी थे। रूस, जर्मनी और जो दूसरे देश के किसान थे यूरोप के, तो उनके तुलना में वो अधिक स्वतंत्र थे। यानी कि वहाँ पे जो किसानों का स्थिति था उनसे अधिक मतलब अच्छा स्थिति यहाँ के किसानों का था। पर अभी तक उन पर सामंती कर लगा हुआ था। अब सबसे बड़ा बोझ क्या था उन पे, जो फ्यूडल जो टैक्स लगाते थे उन पे सामंत लोग जो टैक्स लगाते थे वो सबसे बड़ा क्या था, एक तरह से बोझ था जो उनको क्या होता था, खलता था। और इस तरह जो है फ्रांसीसी कृषकों की अच्छी दशा तथा उसे निरंतर सुधारने की अभिलाषा ने उन्हें क्रांति की ओर प्रेरित किया। अब उनको लगा कि नहीं, हम लोगों का सिचुएशन जो है खराब है, हम लोगों को इसमें सुधार लाना चाहिए, और इसलिए उन लोगों ने क्रांति को क्या किया, क्रांति की ओर अग्रसर हुए, या क्रांति के लिए उनको क्या मिला, अंदर से मोटिवेशन मिला कि नहीं हमको क्रांति करना चाहिए। फ्रांस में समृद्ध मध्यम वर्ग मौजूद था। अब जो फ्रांस में मिडिल क्लास था, कुछ जैसे लॉयर थे, आर्टिस्ट थे और भी जो लोग डॉक्टर्स थे, तो जो मिडिल क्लास थे वे लोग थोड़ा समृद्ध थे बाकी देशों के कंपैरिजन में। यहाँ तक कि वही गवर्नमेंट को ऋण देते थे, यानी कि सरकारी ऑफिशियल्स या सरकार को जब कभी ऋण की ज़रूरत पड़ती थी तो वहाँ के मिडिल क्लास ही देते थे। अब अगर कोई किसी सरकार को ही चला रहा है तो उसके पास पावर होना चाहिए, लेकिन उनको पावर बिल्कुल या, या प्रिविलेज जो है एक तरह से इज्जत भी नहीं मिलता था। लेकिन पादरियों एवं कुलीनों के विशेष अधिकारों के कारण उन्हें पग पर, पर पग पग यानी कि कदम कदम पर क्या होना पड़ता था, अपमानित होना पड़ता था। अन्य यूरोपीय राज्यों में इस प्रकार की स्थिति नहीं थी। बाकी जो यूरोपीय देश थे वहाँ पे जो पैसा देते थे उनको थोड़ा बहुत इज्जत मिलता था, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल नहीं था। पैसा देने के बाद सरकार चला रहे हैं, एक तरह से ऋण दे रहे हैं, मतलब क्या है, सरकार को जब जरूरत पड़ रही है तब हम सरकार का हेल्प कर रहे हैं, बदले में क्या मिल रहा है तो अपमान। तो ये कैसे सहन हुआ, कोई सहन नहीं कर सकता है। तो इस जागरूक मध्यम वर्ग ने क्या किया, फ्रांस की जनता को नेतृत्व प्रदान किया। तो जो मिडिल क्लास जो जागरूक था, जो ब्यूरोक्रेसी वाला जो वर्ग था, वो किसान वर्ग को या जो नीचे वाला जो जनता था उसको एक तरह से लीड लीड किया, ठीक है, नेतृत्व दिया, उसको हेल्प किया। और इसलिए भी यह कहा जाता है कि फ्रांस की क्रांति क्रांति जो थी उस स्वतंत्रता के लिए जितना था उससे कहीं ज़्यादा समानता के लिए था। वहाँ पे क्या था, पैसा होने के बावजूद भी कुछ लोगों को समानता यानी कि इक्वालिटी नहीं दिया जाता था, बुरा तरह से उनके साथ ट्रीट किया जाता था।
फ्रांस के पादरी और कुलीन अपने विशेष अधिकारों का दुरुपयोग करते थे। उनके पास काफ़ी प्रिविलेज था, काफ़ी अधिकार था और उसका वे लोग क्या करते थे, मिसयूज करते थे। किसी भी समाज के संचालन में इन वर्गों की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी, किंतु फ्रांस का यह वर्ग अपने कर्तव्यों के प्रति उदासीन था। तो जो पादरी वर्ग थे या जो सामंत का कुलीन का वर्ग था, उन पे काफ़ी ज़्यादा बोझ था। एक तरह से सम, समाज को एक तरह से वो लोग लीड करते थे, लीडर थे, ऊपर के पोस्ट पे थे, तो उनका काम था समाज को एक अच्छे डायरेक्शन देना, एक अच्छे तरह से क्या करना, संचालन करना। लेकिन वो वे लोग जो थे अपने आ, क्या बोला था, एक तरह से ऐस में मतलब लीन थे, अपने दैनिक जीवन से उनको कोई मतलब नहीं था, उनको अपने कर्तव्यों से कोई मतलब नहीं था, उनका जो भी काम था। और जब वो अपना काम ही नहीं करेंगे, जो ऊपर के ऑफिशियल है, तो नीचे वाले क्या होंगे, एक तरह से नाराज होंगे ही। तो फलतः क्या हुआ, सामान्य जनता उनसे क्षुब्ध थी, जबकि अन्य यूरोपीय देशों में पादरी और सामंत जो है अपने विशेषाधिकारों का प्रयोग करते हुए शासन चलाने में राजा की मदद करते थे। तो यहाँ पे सामंत या जो सामंत बोल रहे हैं, जो पादरी और सामंत वर्ग था, तो उनके पास जो और यूरोपियन देश था वो लोग हेल्प करते थे एक तरह से राजा का, जैसे भी हो। सामंत का क्या काम होता था कि वो जब राजा को ज़रूरत पड़े तो सैनिक मुहैया करवाए, टैक्स को कलेक्ट करके दे। लेकिन यहाँ का सामंत अलग ही सामंत थे, वो बस अपने से मतलब रखते थे, उनको राजा से भी कोई मतलब नहीं था। तो इससे क्या हुआ, प्रजा जो है काफ़ी नाखुश हो गया। और नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि यूरोप के अन्य देशों में, देशों के शासक जो थे वो निरंकुश होते हुए भी, होते हुए प्रबुद्ध भी थे। <clears throat> यानी कि डेस्पोटिक तो थे लेकिन प्रबुद्ध थे, थोड़ा मतलब बुद्धि वगैरह लगाते थे। वे अपनी प्रजा को, प्रजा का जो दुख दर्द था उसको समझते हुए उसे दूर करने का प्रयत्न करते थे, भले वो करते या नहीं करते, लेकिन कम से कम एक, एक तरह से कोशिश तो करते थे। उनको प्रजा का दुख दर्द समझ में भी तो आता था। लेकिन यहाँ देखिए कि जब ब्रेड मांगने गया तो बोलते हैं कि जाके केक खा लो, इस टाइप के राजा और मतलब रानी था यहाँ पे। तो उनके प्रयत्नों ने प्रजा को क्या किया, बहुत हद तक शांत रखा, जो दूसरे यूरोपियन देश थे। और जबकि फ्रांस का राजतंत्र निरंकुश हो, हो निरंकुश तो था ही, उसके साथ प्रबुद्ध भी नहीं था। और यह अपनी प्रजा के गंभीर प्रश्नों से क्या रहा, उदासीन रहा। यानी कि प्रजा जो सवाल करता था, प्रजा जो डिमांड करता था, उसको पूरा करने में क्या था, सक्षम बिल्कुल भी नहीं था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि यूरोप में फ्रांस ही एक ऐसा देश था जहां सामाजिक विषमता के बावजूद एक राष्ट्र की भावना का सूत्रपात हो चुका था, जबकि अन्य यूरोपीय देशों में इस तरह की भावना का अभाव था। तो राइज ऑफ नेशनलिज्म, फ्रांस में क्या था, एक तरह से नेशनलिज्म का भावना जग चुका था। ठीक है, फ्रांस एक तरह से एक समृद्ध तो था ही, उसके तरह से एक संपन्न, एक पूरी मतलब कंट्री का भावना वहाँ पे जग चुका था। जबकि अन्य यूरोपीय देश जैसे देखिए इटली का एकीकरण नहीं हुआ था, जर्मनी जो है काफ़ी भाग में टूटा हुआ था, रूस जो है वो भी उतना ज़्यादा यूनिफाइड नहीं था, और भी जो कंट्रीज थे उतने यूनिफाइड नहीं थे, सब बिखरे पड़े थे। ऑस्ट्रिया देखिए, उसके बाद पोलैंड वगैरह सब मतलब बिखरा हुआ था। जबकि फ्रांस जो एक तरह से क्या था, पूरी तरह से कंट्री का निर्माण एक तरह से हो चुका था। वहाँ पे लोगों का मतलब अपने देश के प्रति जो है लोग वहाँ के क्या थे, जागरूक थे।
नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि फ्रांस के सैनिकों ने अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था और वहाँ उन्हें इस बात का अनुभव हुआ था कि क्रांति से वे अपने अधिकारों को प्राप्त कर सकते हैं और अपने देश में आकर उन्हें भी अधिकारों की प्राप्ति और समानता की बात क्या किया उठाया है। पहले भी हम लोग यह पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि यूरोप के अन्य देशों की जनता के तुलना में फ्रांसीसी जनता क्या था, अधिक खुशहाल था। फ्रांस का जो मध्यम वर्ग था वो न केवल आर्थिक बल्कि बौद्धिक रूप से भी क्या था, समृद्ध था। आर्थिक यानी कि तो पैसा तो था ही, लेकिन तर्क शक्ति, बुद्धि जो है उनका थोड़ा डेवलप था। बाकी यूरोप उनको अपने राइट्स के बारे में पता था कि हमको ये अधिकार मिलना चाहिए, लेकिन मिल नहीं रहा है। लेकिन उन्हें क्या था, सामाजिक मान्यता प्राप्त नहीं थी। तो अगर उनको मान्यता नहीं मिल रहा है, पैसा है फिर भी कोई इज्जत नहीं है, तो फिर उनमें क्या होगा, एक तरह से क्रांति के लिए भावना उठेगी ही। फ्रांस के किसान भी अन्य यूरोपीय देशों के किसानों की तुलना में क्या थे, खुशहाल थे। वे भूमि के मालिक थे और भूमि खरीद रहे थे। धीरे धीरे क्या होने लगा, वे लोग भूमि को खरीदने भी लगे, पैसा आने लगा उनके पास। उनकी इच्छा थी कि उन्हें अन्यायपूर्ण कर न देना पड़े ताकि वे और अधिक भूमि खरीद सके, यानी कि वे लोग प्रोग्रेस करना चाहते हैं। एक तरह से फ्रांस जो है प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ मूव कर रहा था। वो चाहते थे कि जो पैसा वो कर देते हैं सामंत को, यानी कि अभी हम लोग देखे थे पिछले लेक्चर्स में कि 85% तक तो वे लोग कर ही दे देते थे। इसके बावजूद भी देखिए आप कि यूरोप के जो अदर नेशंस हैं उससे काफ़ी अच्छा स्थिति था फ्रांस के किसानों का। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि जो बाकी देश थे उनका स्थिति कितना खराब रहा होगा। और इसी संदर्भ में यह कहा जाता है कि फ्रांस की क्रांति जो है वो गरीबी के कारण नहीं हुआ बल्कि संपन्नता के कारण हुआ। गरीब रहते तो शायद वे लोग क्रांति नहीं करते, लेकिन वे लोग संपन्न थे। अब जब संपन्नता आएगी तो उनको अपना मतलब एक तरह से क्या होना, समाज में प्रतिनिधित्व भी चाहिए होगा, सोसाइटी में एक तरह से जगह भी चाहिए। लेकिन सोसाइटी में तो जगह ऊपर के दो वर्ग, दो वर्गों को था, नीचे का जो थर्ड स्टेट था उसका कोई समाज में जगह नहीं था, एक तरह से बिल्कुल मतलब ऑड सोसाइटी था वहाँ पे। तो इसके लिए क्या हुआ, क्रांति हुआ। नेपोलियन ने भी यह क्या कहा है कि क्रांति जो है स्वतंत्रता के लिए नहीं बल्कि समानता के लिए हुआ है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you for watching. Stay.